हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। अगर आपके पास भी एक aadhar card और एक pan card है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। Income tax डिपार्टमेंट की तरफ से एक बहुत ही बड़ा अपडेट जारी किया गया है, जिसमें आपको एक बहुत ही ज़रूरी काम करने को कहा गया है। अगर आप 31 मार्च 2023 तक ये काम नहीं करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकती है। अब आखिर ये अपडेट है क्या और इसमें क्या बातें कही गई है, यही मैं आपको आज की इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी ऑल पे दबा के सेट कर लीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो इस चैनल पे अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन आप तक ईजिली पहुंच सके। तो चलिए शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं कि Income tax डिपार्टमेंट की तरफ से ये जो नया अपडेट जारी किया गया है इसमें क्या बातें कही गई है और इसमें आपको क्या ज़रूरी काम करने को कहा जा रहा है।
Income tax इंडिया के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे जब आप विजिट करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि 18 नवंबर 2022 को सुबह ग्यारह बज के पच्चीस मिनट पे Income tax इंडिया यानी Income tax डिपार्टमेंट की तरफ से एक ट्वीट किया गया है, जिसमें aadhar card और pan card से जुड़े एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में आप सभी को बताया गया है। इस ट्वीट में आपको अपने pan card और aadhar card से जुड़ा एक इंपॉर्टेंट काम करने को कहा गया है, जो कि मैंडेटरी है, यानी वो काम आपको करना ही करना है। तो चलिए इस ट्वीट को यहाँ पे रीड कर लेते हैं। इस ट्वीट में आप लिखा देख पाएंगे, as per income tax act 1961 the last date for linking PAN with Aadhaar is thirty first March two thousand twenty three. यानी कि यहाँ पे Income tax डिपार्टमेंट की तरफ से आपको बताया जा रहा है कि जैसा कि आप जानते हैं हमारे देश में pan card से aadhar card को लिंक करने का प्रोसेस काफ़ी समय से चल रहा है। पहले ये प्रोसेस फ्री ऑफ कॉस्ट था, आपको अपने pan card से aadhar card link करने के लिए कोई भी चार्जेस नहीं देने पड़ते थे। लेकिन उसके बाद अपने pan card से aadhar card को लिंक करने के लिए पाँच सौ रुपये और एक हज़ार रुपये का शुल्क रखा गया ताकि आप ऑनलाइन पेमेंट करके अपने pan card के साथ aadhar card को लिंक कर पाएँ। और इस समय अगर आप अपने pan card के साथ aadhar card को लिंक करना चाहते हैं तो आपको एक हज़ार रुपये की ऑनलाइन पेमेंट करनी पड़ती है। आगे यहाँ पे आपको बताया गया है for all PAN holders who do not fall under the exempted category, यानी कि ऐसे pan card धारक जो कि छूट की कैटेगरी में नहीं आते हैं उनको 31 मार्च 2023 तक pan card के साथ अपने aadhar card को लिंक कर लेना चाहिए। यहाँ पे Income tax डिपार्टमेंट की तरफ से ऐसा आप सभी को कहा जा रहा है। अब कौन-कौन से pan card धारक ऐसे हैं जो कि छूट की कैटेगरी में आते हैं, जिनको pan card के साथ aadhar card link करने की ज़रूरत नहीं है, और कौन-कौन से pan card होल्डर ऐसे हैं जिनको कि pan card के साथ aadhar card link करना मैंडेटरी है, यानी कि ज़रूरी है। तो इस संबंध में पहले ही मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा और उसमें आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से pan card धारक ऐसे हैं जिनको छूट मिली हुई है और कौन-कौन से pan card होल्डर ऐसे हैं जिनको छूट नहीं मिली हुई है। तो यहाँ पे आपको बताया गया है कि ऐसे pan card होल्डर जिनको किसी भी तरीके की छूट नहीं मिली है उनको 31 मार्च 2023 तक अपने pan card के साथ aadhar card को लिंक कर लेना है।
Failing which the unlinked PAN shall become inappropriate. और अगर आप 31 मार्च 2023 तक अपने pan card के साथ aadhar card को लिंक नहीं करते हैं तो यहाँ पे आपका जो pan card है वो निष्क्रिय कर दिया जाएगा, निष्क्रिय माना जाएगा। आपका pan card किसी भी काम का नहीं रहेगा। अगर आप उसे 31 मार्च 2023 के बाद यूज़ करना भी चाहेंगे तो कहीं पे उसे यूज़ नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे लिखा है do not delay, link today. अपने pan card के साथ aadhar card को तुरंत लिंक कर लीजिए क्योंकि ये मैंडेटरी है। Pan card के साथ aadhar card को लिंक करना Income tax डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से मैंडेटरी है। ये काम आपको करना ही करना है। यहाँ पे आप नीचे आएंगे, आपको एक बैनर में भी इस बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ पे आपको एक इमेज देखने को मिलेगी, साथ ही आप लिखा देख पाएंगे PAN shall become inappropriate from 1 April 2023 if not link with valid Aadhaar. अगर आप अपने aadhar card के साथ pan card को लिंक नहीं करते हैं तो 1 अप्रैल 2023 से आपका pan card निष्क्रिय कर दिया जाएगा, निष्क्रिय माना जाएगा। PAN can be linked with a valid Aadhaar. यहाँ पे आपको एक वेबसाइट दी गई है और इसमें आपको बताया गया कि आप ऑनलाइन ही अपने aadhar card के साथ pan card को लिंक कर सकते हैं income tax dot G O V dot in इस वाली वेबसाइट पे जाके, after paying a fee of 1000। जैसे कि आप जानते हैं इस समय pan card के साथ aadhar card को अगर आप लिंक करते हैं तो आपको एक हज़ार रुपये की ऑनलाइन पेमेंट करनी होगी। अब यहाँ पे बात आ जाती है कि आप अपने pan card के साथ aadhar card को लिंक कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो पहले ही बना दी है। ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके उस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लीजिएगा और आप खुद से ही घर बैठे सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर अपने pan card के साथ aadhar card को लिंक कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको चेक कर लेना चाहिए कि आपके pan card के साथ aadhar card link है या फिर नहीं। तो वो आप कैसे चेक करेंगे? इसके लिए आपको अपने ब्राउजर को ओपन करना है और आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है ई फिलिंग पोर्टल। इतना टाइप करने के बाद फर्स्ट नंबर पे आपको Income tax ऐसा लिखा हुआ देखने को मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब आपके सामने Income tax डिपार्टमेंट का ई फिलिंग पोर्टल आ जाता है। यहाँ पे आपको डैशबोर्ड कुछ इस तरीके से नजर आएगा। आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। मोबाइल से अगर आप ओपन कर रहे हैं तो डेस्कटॉप साइट पे इनेबल कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए आपको लिंक आधार का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसी ऑप्शन का यूज करके आप अपने pan card के साथ aadhar card को ऑनलाइन ही लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे किस तरीके से आपको चेक करना है कि आपके pan card के साथ aadhar card link है या फिर नहीं, तो उसके लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा लिंक आधार स्टेटस, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पेज आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे आप अपना पैन नंबर एंटर करेंगे, यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद व्यू लिंक आधार स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने डिटेल शो हो जाएगी। अगर आपके pan card के साथ aadhar card ऑलरेडी लिंक होगा तो वहाँ पे आपको मैसेज शो करेगा your PAN is already link with Aadhaar. अगर नहीं लिंक होगा तो वो भी मैसेज आपको शो कर जाएगा। और अगर आपके pan card के साथ aadhar card link नहीं है तो प्लीज़ 31 मार्च 2023 तक अपने pan card के साथ अपने aadhar card को लिंक कर लीजिए।
अदरवाइज़ 1 अप्रैल 2023 से आपका pan card निष्क्रिय कर दिया जाएगा, वो किसी भी काम का नहीं रहेगा। तो ये एक छोटा सा अपडेट था Income tax डिपार्टमेंट की तरफ से pan card Aadhaar card link से जुड़ा हुआ। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ अगर आपका कोई भी सवाल है तो comment सेक्शन में भी आप मुझे लिख सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे भी डायरेक्ट मैसेज करके अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।